Hello friends, welcome to this video, इस वीडियो में हम VIRS ENGELPING CHENELISTIC PATTERN के विसे में बात करेंगे पिछले वीडियो में आपने VIRS ENGELPING CHENELISTIC PATTERN के बारे में समझा बीरिस इंगल्पिंग केलिस्टिक पेटरन बिल्कूल बुलिस इंगल्पिंग केलिस्टिक पेटरन का वाइस वर्सा यानि की उल्टा है तो आई देखते हैं कि Beerus Engulfing Calistic Pattern चार्ट में किस प्रकार बनता है और इसका एपेक्ट क्या होता है Beerus Engulfing Calistic Pattern में पहली candle ग्रीन और दूसरी candle रेड होती है दूसरी candle Beerus Engulfing Calistic Pattern में पहली candle को पूरी तले इंगलब कर देती है या ढक देती है बीरिस केंडल स्टिक पेटरन एक बीरिस केंडल स्टिक पेटरन है जो दो केंडल से मिल करके बनता है ये केंडल स्टिक पेटरन बनने से पहले चार्ट में एक तेजी का ट्रेंड चाहिए इस प्रकार ये केंडल स्टिक पेटरन चार्ट के टॉप में बनता है और ये एक trend reversal candlestick pattern है ये candlestick pattern बन जाने के बाद में market में मंदी आती है यानि कि market का trend नीचे की तरप हो जाता है trend various हो जाता है ये candlestick pattern बनने के बाद में various engulfing candlestick pattern की जो red candle है उसके low के नीचे sell किया जाता है और इसके high के उपर stop loss लगया जाता है आए समझते हैं कि chart में various engulfing candlestick pattern किस प्रकार दिकाई देता है chart के top में आप ध्यान से देखें तो आपको एक various engulfing candlestick pattern दिकाई देता है जिसमें पहली candle green है और दूसरी candle red है और यह candlestick pattern बनने से पहले chart में एक तेजी का trend होता है यह candlestick pattern बन जाने के बाद candlestick pattern की दूसरी candle के नीचे का हम sell करते हैं यहापर हमारा sell order लगाते हैं यानि कि यहाँ से sell किया जाता है और various engulfing candlestick pattern की जो दूसरी candle है उसके high के उपर का stop loss लगया जाता है इस प्रकार इस trade में entry करने के बाद आप देखते हैं कि एक अच्छा खासा downtrend आता है तो इसमें यदि हम risk reward ratio ग्यात करना चाहें तो आप देखेंगे कि यहाँ से लेकर के और यहाँ तक का एक trade विला है और यह stop loss लता है तो आपको करीबन जो 2 या 1 each 3 यानि 2.8 का एक risk reward ratio मिलता है तो इस प्रकार bearish engulfing candlestick pattern short करने के लिए एक कारगर candlestick pattern माना जाता है वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद